आज की रेसिपी वैसे तो एक आम रेसिपी है। इसको हम घर पर डेली बनाते हैं। चाय को हर कोई यूज करता है। पर हलवाई चाय कासे बनाते हैं, दूद और पानी का क्या रेसो रखना है, चीनी कितनी यूज करनी होती है। बहुत कुछ जानने को, इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, घंटी का बटन दबा दे, और दोस्तों में भी शेयर जरूर करे, तो चलिए, बनाते हैं आज की ये रेसिपी, यहाँ पर 3 केजी दूद लिया है, अब इसमें 3 केजी पानी डाल देंगे, आब इसमें उबाल आने देते हैं, जैसे ही उबाल आ जाए, इसमें 1.500 ग्राम चाई डाल देंगे, अब इसमें लगवग 900 ग्राम चीनी डाल देंगे, अगर आप ज्यादा मीठा पसंद करते हैं, तो ज्यादा चीनी डाल ले, आप इसमें को उबलने देंगे, अगर आप घर पर चाई बना रहे हैं, तो एक कप चाई के लिए आप आदा कप पानी ले, आदा कप दूद को उबाल ले, आप इसमें आदा टेबल स्पून चाई डाल दें, और एक टेबल स्पून चीनी यूज करें, चाई की पहले भी वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड है, अगर आप ने वो वीडियो नहीं देखी, तो उपर आई बटन पर कलिक करके आप उसको देख सकते हैं, इसका लिंक भी हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, आप इसमें अधरक डाल सकते हैं, इलाइसी डाल सकते हैं, चाई का मसाला भी आज कल मार्केट में रेडिमेंट मिलता है, उसको भी आप इसमें डाल सकते हैं, अब चाई को अच्छी तरह से उबलने देंगे, जब तक की अच्छा सा कलर ना आ जाए, अब चाई में उबाल आ चुका है, अब हमारी चाई तयार है, इसको हम किशी बर्तन में निकाल लेंगे, आप भी इस रेसिपी से चाई बनाकर जरूर पिए, और अगर अभी तक आपने हमारा चानल सबस्क्राइब नहीं किया है, तो हमारे चानल को सबस्क्राइब कर ले, और भी हमारी अच्छी अच्छी हलवाई वीडियो आने वाली है, दोस्तों में शेयर जरूर करें, आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अपनी किशी और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए गुड़ बाई फ्रेंड्स,